नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां आप सभी के साथ एक ऐसा स्टॉक डिस्कस करने वाला हूं जिसमें आप यहां से बाइंग करते हैं तो पोजिशनल बेसिस पे अच्छा प्रॉफिट होता हुआ दिख सकता है। उससे पहले एक अपडेट देना चाहूंगा। अपडेट ये है, मैंने आप सभी के साथ वीकेंड पे, ये जो वीकेंड निकला था और पांच ट्रेडिंग सेशंस हुए, लास्ट वीकेंड पे मैंने तीन स्टॉक्स डिस्कस करे थे जिसमें से एक शेयर ने पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स डिलीवर करे, बाकी के दो, एक पॉजिटिव रहा और एक ने दो ढाई परसेंट रिटर्न दिए। लास्ट वीकेंड जो अभी निकला है उस पर मैंने आप सभी के साथ एक स्टॉक डिस्कस किया था जिसने ऑलमोस्ट आठ परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं और अच्छी बात है कि वो आठ के आठ आज ही आए हैं। तो पहले तो अपडेट दे दूं, स्टॉक का नाम है अपडेटर सर्विसेज। आप सभी के साथ कंटिन्यू कहा था कि ये चल नहीं रहा है बट उम्मीद पूरी है चलेगा। रिसेंटली लिस्टेड स्टॉक है, बहुत ही प्यारा चार्ट पैटर्न है, कंसोलिडेशन कंप्लीट किसी भी वक्त हो सकता है और जब तेजी आती है वॉल्यूम्स आ जाते हैं और जब गिरावट आती है वॉल्यूम्स मिसिंग रहते हैं। बाजार की उठापटक में आपको 340, 45, 50 के करीब मिल रहा है। ये शेयर है जो जल्दी ही अपने हाइस की तरफ बढ़ेगा और हाई 380, 370 के करीब है। तो यहां आप पोजीशन मेंटेन कर सकते हैं, बना सकते हैं। स्टॉक 345 रुपीज से आज पहले बता दूं आठ परसेंट भागा है, 372 का हाई लगाया है और अगर आपने 350 पे भी लिया है तो अठारह रुपए ऊपर बंद हुआ है आज आपके लेवल से, जो कि छह सात परसेंट के डायरेक्ट रिटर्न्स हो गए। तो सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेशंस, मुबारक हो भाई साहब, बहुत अच्छा कर रहा है शेयर। जिसने पोजीशन बनाई थी, मेरा मानना यह है होल्ड कीजिए, कैरी कीजिए, क्योंकि 384 का जिसका हाई है वो भी लग सकता है, लेकिन ये मूवमेंट बहुत फास्ट देता है, हो सकता है दोबारा 350 आ जाए, तो वो नहीं होना चाहिए। सबसे बड़ा बेवकूफ मेरी नजर में वो है जो ट्रेडिंग करते समय प्रॉफिट आने के बाद लॉस में चला जाए। आप कैसे एक गलती को बार-बार कर रहे हो, मतलब आपने कोई चीज खरीद ली, अभी प्रॉफिट में वापस जब नीचे जा रहा है तो कम से कम मेरे भाई कॉस्ट पे तो निकल, फिर नीचे तक का क्यों वेट कर रहा है। बहुत से ऐसे भी होते हैं जो ट्रेड पर्पस से पोजीशन बनाते हैं, मान के चलो सौ रुपए पे बना ली, एक सौ दस तक आ गया, बेच तो पाए नहीं, लेकिन वापस गिरते गिरते सौ रुपए हो गया, तो अब तो निकल जाए यार, अब, अब क्या नीचे लॉस का वेट कर रहा हो, फिर वो गलती से पिचानवे हो गया तो अब ठीक है बैठे रहेंगे हम, एक सौ दस रुपए का भाव देखा था ना उसके ऊपर ही बेचेंगे हम, अब लॉस हो रहा है पांच परसेंट का पर बेच नहीं रहा अगला। कम से कम कोई प्रॉफिट की पोजीशन, हाँ देखो सौ से एक सौ एक हुई वापस निन्यानवे हो गई वो अलग बात है, लेकिन एक सौ दस, दस परसेंट प्रॉफिट हो रहा है, कम से कम पांच हजार तो लेके जाओ यार, पांच परसेंट तो लेके जाओ आप, एक लाख लगाया तो। तो मेरा मानना है तीन सौ अड़सठ पे आपका ये शेयर खड़ा है, अगर इनकेस वापस रिवर्सल दे तो 360 के नीचे मत रोकना, जय श्री राम कर देना, खत्म खेल। और उसके ऊपर अगर चलता है तो फिर चलने देना, ट्रेल करते चलना। अभी यहाँ पे कौन सा स्टॉक है जो समझ में आ रहा है उसको डिस्कस करता हूं। तो देखिए यहाँ पे आप सभी के साथ मैं एक चीज बोलना चाहूंगा, पहले तो अपडेट दे दूं एक और स्ट्राइड्स फार्मा जो लास्ट टू लास्ट वीकेंड पे मैंने आप सभी के साथ सात सौ रुपए पे डिस्कस किया था, इसने पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स डिलीवर करे, अभी आठ सौ रुपए पे ट्रेड कर रहा है। कंसोलिडेशन है, यहां भी मेरे को लगता है कोई ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट नहीं हो रहा है, स्टिल होल्ड करना चाहिए आपको।
साथ ही साथ अगर यहाँ से बात करूँ कौन सा स्टॉक है जो पोजीशन में पैसा बना के दे सकता है, तो स्टॉक मेरे को दिख रहा है LIC, life insurance corporation of India. दोस्तों इस शेयर की बात करी जाए तो सेम चीज रिपीट कर रहा है ये अपडेटर वाली। वॉल्यूम्स आते हैं तेजी में और वॉल्यूम्स मिस हो जाते हैं गिरावट में। और चार्ट पैटर्न बहुत ही इंटरेस्टिंग है, मतलब कंसोलिडेशन दिखा रहा है ये शेयर बीते पाँच ट्रेडिंग सेशन से। और जैसे ही ब्रेकआउट आएगा ना, मेरे को लग रहा है लाइफ हाई लगेगा इसमें, 1175 ब्रेक होकर 1200 की तरफ जाएगा। बट इसमें एक प्रॉब्लम भी है। प्रॉब्लम ये है कि पीएसयू स्टॉक्स कहीं ना कहीं रुक गए हैं। अब बीते दो तीन दिनों में आप टॉप गेनर्स की लिस्ट में पीएसयूज का नाम नहीं देखते हो, तो क्या ये एंड है? बट मेरे को लगता है वॉल्यूम्स जिस हिसाब से आए हैं ना, यहाँ स्ट्रिक्ट एसएल, वैसे मैंने ये भी स्टॉक आपके साथ लास्ट वीकेंड पे शेयर किया था एक हज़ार बीस तीस के करीब, जहां मैंने कहा था 940 का स्टॉप लॉस लगेगा 10% का, लेकिन टारगेट भी फिर मैंने आपको 20-25% के दिए थे। तो वही व्यू अभी भी स्टिल है, स्टॉप लॉस डीप है लेकिन वही रखना पड़ेगा, मजबूरी है। अगर आप छोटा स्टॉप लॉस लेना चाहते हैं तो अभी 1030 का भी रख सकते हो, जो कि छत्तीस रुपए का होता है, 1066 की क्लोजिंग है। मेरे को लगता है साढ़े ग्यारह सौ और बारह सौ रुपए के दो लक्ष्य के लिए आप इस स्टॉक में लगा सकते हो पैसा, क्योंकि ये कंसोलिडेशन में या तो निकला तो छप्पड़ फाड़ देगा, मतलब रुकेगा नहीं, ऐसा भागेगा, और अगर टूटा तो फिर आपसे छत्तीस रुपए ले जाएगा, जो कि तीन परसेंट होता है ज्यादा से ज्यादा। बट मेरे को लगता है इसे ना थोड़ा लंबा समय दो और बाय करो, बाय ऑन डिप्स करो, स्टॉप लॉस मत लगाओ, और लगाना है तो 940 का ही लगाओ, जो कि इसका इशू प्राइस भी था आईपीओ का। मेरे को लगता है यहाँ पे पैसा बनना चाहिए और पोजिशनली मतलब ऐसा लग रहा है कि बहुत स्ट्रांग है स्टॉक, नीचे जाने का मतलब बन ही नहीं रहा किसी भी लिहाज से, टेक्निकल के लिहाज से। टेक्निकली बीच बीच में चार पांच दिन दस पंद्रह दिन कंसोलिडेशन आता है, लेकिन उसके बाद जो शेयर भागता है तीस परसेंट भागता है। ये डेटा कह रहा है, चार्ट कह रहा है इसका। तो अभी कम से कम मैं देख पा रहा हूं उसे, इसमें लास्ट हाई लगा था आपका एट्थ फरवरी को ग्यारह सौ पिचहत्तर का इंट्राडे बेसिस में ग्यारह सौ पैंतीस की क्लोजिंग आई। उसके बाद थर्टीन फेब को लो लगाया नाइन नाइन सिक्स का बाजार की करेक्शन में, और तब से अभी तक कंसोलिडेशन ही है। तो तेरह फरवरी से अगर मैं काउंट करूं, आज तेईस फरवरी है, इसमें लगभग सात से आठ ट्रेडिंग सेशन निकल चुके हैं, सात आठ ट्रेडिंग सेशन और ज्यादा से ज्यादा है। अगर वेट करा तो पैसा यहाँ पे बनने के चांसेस बहुत अच्छे लग रहे हैं मेरे को। बाकी मार्केट है जो सबसे सुप्रीम होता है, कभी भी कुछ भी कर सकता है, रिस्क रिवॉर्ड दोनों देखना चाहिए। मैंने आप सभी के साथ स्टॉक डिस्कस कर दिया है, बाकी आप भी थोड़ा अपने हिसाब से देखिए, वॉच कीजिए और पैसा लगाना चाहो तो लगा सकते हो। होप आपको ये सारी जानकारी समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.